हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे डाइजेशन के बारे में। पिछली वाली वीडियो में हमने टाइप्स ऑफ टीथ के बारे में डिस्कस किया था, ठीक है। तो कुछ इससे शुरू करने से पहले कुछ क्वेश्चंस आपके दिमाग में अक्सर आते होंगे कि जैसे कि आपने कभी ब्रेड खाया हो तो उसका टेस्ट जब हम बाइट करते हैं तो कैसा होगा, जब हम क्या हम उसको च्यू करते हैं तो उसके टेस्ट में चेंज आता है, क्या वो स्वीटर होता है, ठीक है। तो ये जो भी चेंजेस हैं जो टेस्ट ऑफ ब्रेड के होते हैं, ठीक है, इसको हम जानेंगे कि कैसे होते हैं। तो आज की वीडियो में हम mouth के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है, फूड पाइप और stomach के बारे में। तो mouth के बारे में चलिए स्टार्ट करते हैं। mouth जब हम बाइट करते हैं, च्यू करते हैं फूड को, ये मिक्स हो जाता है सलाइवा, ठीक है। फूड हमारा मिक्स होता है सलाइवा के साथ, mouth में ही होता है। और जो डाइजेशन होता है कार्बोहाइड्रेट का, जैसे कि स्टार्च है, ठीक है, वो mouth में ही डाइजेशन शुरू होता है, ठीक है। और सलाइवा क्या करता है, हमें पता है सलाइवा कंटेन, इसमें क्या होता है, डाइजेस्टिव जूस होता है जो कि स्टार्च को जो हमारे ब्रेड में प्रेजेंट है उसको कन्वर्ट करता है शुगर में। तो आप में ये देख सकते हैं फिगर के ऊपर जो स्टार्च है विद हेल्प ऑफ सलाइवा ही कन्वर्ट होगा शुगर में। तो ये सब कुछ जो भी डाइजेशन होता है कार्बोहाइड्रेट्स का वो कहाँ होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, वो mouth में होता है, ठीक है। और सलाइवा ही मदद करता है स्टार्च को कन्वर्ट करने में या कार्बोहाइड्रेट्स को कन्वर्ट करने में, शुगर, ठीक है, शुगर को कन्वर्ट करता है, मतलब स्टार्च कन्वर्ट होता है शुगर में with in the presence of saliva. Saliva होगा तभी वो कन्वर्ट होगा, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा oesophagus. Oesophagus क्या होता है, जब भी हम फूड खाएंगे, ये खाने के बाद, च्यू करने के बाद हमारे mouth से एक लॉन्ग ट्यूब में जाके ट्रेवल होगा। आप देख सकते हैं ये रेडिश सी डायग्राम में, तो ये लॉन्ग ट्यूब में जाएगा, इसको बोलते हैं हम लॉन्ग ट्यूब को फूड पाइप, और अगर हम साइंटिफिकली बात करें इसको oesophagus भी बोला जाता है। और ड्यूरिंग जब हम खाना खाते हैं तो जो भी हमारा खाना है, फूड पार्टिकल है, वो क्या होगा, इस जो फूड जो फूड पाइप की वॉल्स है वो अकॉर्डिंगली कॉन्ट्रैक्ट करेगा और रिलैक्स करेगा, ठीक है, वेव लाइक मोशन में, ठीक है, वेव लाइक मोशन में कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करता है, ठीक है। और इसी मूवमेंट, यही मूवमेंट हेल्प करती है फूड को नीचे पुश करने में, ताकि वो क्या हुआ, खाना जो हुआ फूड पाइप या oesophagus से नीचे जाके कहाँ पे जाए, stomach में। तो आइए अब हम नेक्स्ट करते हैं stomach के बारे में, ठीक है। तो stomach जो होता है हमारा क्या होता है, मेन एक सैक लाइक स्ट्रक्चर है, ठीक है, सैक लाइक ऑर्गन बोल सकते हैं, आप देख सकते हैं फिगर में stomach की, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, सैक लाइक ऑर्गन है जो कि फर्दर जो फूड की डाइजेशन होती है यहीं पे होती है stomach में। और आ, हमारे मुंह में तो कौन सा जूस सेक्रीट होगा, सलाइव सलाइवा है, है ना, ठीक है, डाइजेस्टिव जूस सलाइवा हो रहा है। लेकिन stomach में क्या होगा हमारा डाइजेस्टिव जूस, हाइड्रोक्लोरिक एसिड या म्यूकस, हाइड्रोक्लोरिक एसिड या म्यूकस, ठीक है, म्यूकस होगा। और ये जो डाइजेस्टिव जूस होता है ये हेल्प करता है प्रोटीन को ब्रेक करने में, मदद करता है, ठीक है। जो भी हमारा हाइड्रोक्लोरिक है, डाइजेस्टिव जूस है, ये मदद करता है प्रोटीन को तोड़ने में, जो भी हमारे फूड में प्रेजेंट है इसको सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट करता है डाइजेस्टिव जूस। और दूसरी तरफ एच सी एल का एक इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है, जो भी हमारे फूड के साथ खाने वक्त जर्म्स एंटर हो जाते हैं तो H C L helps to kill the those germs, ठीक है, उसको किल करने में मदद करता है, ठीक है। दूसरी तरफ ये एक तरह का एसिडिक मीडियम भी है जो कि प्रॉपर डाइजेशन को करने में मदद करता है, ठीक है, एच सी एल। और जो म्यूकस है सिंपली क्या करता है, फूड को थोड़ा मॉइस्टी फॉर्म में कन्वर्ट करेगा ताकि ट्रांसपोर्ट करना आसानी हो जाए, ठीक है। तो लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट करता है म्यूकस ताकि क्या कर रहा है, एक जगह से मीन्स फूड पाइप से नीचे जाके वो stomach में चलना आसानी हो जाए, या stomach से और आगे जाएगा ये तो वहाँ पे चलना आसान हो जाए, ठीक है, अलॉन्ग द एलिमेंट्री कैनाल। तो आई होप आपको ये stomach, oesophagus, food pipe, mouth के बारे में सब कुछ क्लियर होगा और डाइजेशन के बारे में। आने वाली वीडियो में हम डिस्कस करेंगे और भी चीज़ों के बारे में, जैसे कि स्मॉल इंटेस्टाइन, ठीक है, और अब्जॉर्प्शन भी डिस्कस करेंगे, लार्ज इंटेस्टाइन्स, ठीक है। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप लाइक कीजिए, कोई भी डाउट है you can ask in comment section and subscribe my channel and hit the bell icon for the further videos. Thank you for watching it.